Hello दोस्तों, मैं खुशबू अपने चैनल Ghar Ka Zaika With Khushbu में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके साथ Pitha की Recipe शेयर कर रही हूँ,
जो बिहार के जायकों में से एक है। बिहारी लोग सर्दियों के मौसम में, खासकर पूस माह में एक बार ज़रूर अपने घर में Pitha बनाते हैं। Pitha शरीर को गर्माहट देता है। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ ये Pitha की Recipe शेयर कर रही हूँ। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हैं और स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हम 1 लीटर दूध को उबालेंगे। दूध आप इतना उबालिएगा कि वो खौलने लगे। आप इसे ढककर भी उबाल सकते हो, बस इतना ध्यान रखना कि दूध ऊपर ना आए। दोस्तों, जब तक दूध उबलता है तब तक हम Pitha की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए हम 100 ग्राम खोआ लेंगे। खोआ 100 ग्राम लेंगे और उसमें हम 50 ग्राम शुगर ऐड करेंगे। अब हम उसमें ड्राई फ्रूट्स में किशमिश, इलायची पाउडर और कटी हुई नारियल ऐड करेंगे।
सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और इसके लिए हम चावल का आटा लेंगे। चावल को आटा को खौलते हुए पानी से हमने गूँथ लिया है और 10 मिनट के लिए रेस्ट दिया है। अगर आपका आटा ज़्यादा सूखने लगे तो आप खौले हुए पानी से ही इसको में मिक्स करिएगा। आप ठंडे पानी का यूज मत करना, नहीं तो आपका Pitha फटने लगेगा। अब हम छोटी-छोटी लोई लेंगे और मावा के मिश्रण को उस लोई में ऐड करेंगे, जैसा कि हम कर रहे हैं। दोस्तों, आप इसी तरह से ही चिकना चिकना Pitha तैयार कीजिएगा, जैसा हमने किया है। उसी तरह से मैंने सभी में फिल कर दिया है और साइड में रख देती हूँ। और मैं देखती हूँ कि मेरा दूध खौला है कि नहीं।
दूध मेरा पूरी तरह से उबल गया है। अब मैं इसमें एक एक करके पीठा को ऐड करूँगी। दोस्तों आप इसे कुछ देर बाद चलाइएगा क्योंकि ये पीठा थोड़ा सा चिपका हुआ होगा। अगर आप जैसे ही डालोगे और इसको नीचे से चलाना स्टार्ट करोगे तो आपका पीठा फटने लगेगा। हम पीठा को नीचे से चलाते हैं और समय समय पर चलाते रहिएगा ताकि नीचे से पीठा चिपके भी ना। अब आपको लगेगा कि ये पीठा कब तैयार होगा पककर, तो जब ये पीठा दूध से ऊपर आने लगे, मतलब तैरने लगे, तो आपका पीठा रेडी है। फिर आप इसमें शुगर ऐड करना। देखिए दोस्तों पीठा ऊपर आने लगा। अब हम उसे एक दो मिनट और कुक करेंगे, फिर हम उसमें चीनी ऐड कर देंगे। चीनी आप गैस ऑफ करके ही ऐड करना, क्योंकि अगर आप चलती हुई गैस पे चीनी डालोगे तो आपका दूध फट जाएगा। अब हम गैस ऑफ कर देते हैं और हम इसमें शुगर ऐड करते हैं। शुगर आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। गैस ऑन कीजिएगा और उसे एक दो मिनट कुक करना। एक दो मिनट कुक करने के बाद हम उसमें ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट में आप कटी हुई नारियल, किशमिश, इलायची का पाउडर, इलायची के पाउडर से आपका पीठा में एक अलग खुशबू आएगी, जो ना चाहकर भी आपके पीठा को खाने का उसको मन हो जाएगा और आपके एक के जगह पे वो आपसे दो पीठे मांगने लगेंगे। दोस्तों देखिए पीठा कितना सुंदर लग रहा है। लग रहा है ना कि मैं इसे अभी खा लूँ, क्योंकि Ghar Ka Zaika With Khushbu में जो दिखता है वही पकता है। अब पीठा पूरी तरह से कुक हो गया है। अब हम गैस ऑफ करेंगे और इसे एक सर्व करने वाला बॉल में निकाल लेंगे।
इसे आप डिजर्ट के रूप में भी दे सकते हो खाने को, लोग इसे मना ना करेंगे खाने को। अब इसमें हम गार्निशिंग करेंगे कटे हुए बादाम से। लुक कितना क्रीमी, कितना वाइट, कितना सॉफ्ट लग रहा है। मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। ये बहुत ही सॉफ्ट बना है, है ना? वाह, मज़ा आ गया खाकर। ये देखने में भी सुंदर है और खाने में भी। अगर आपको Pitha की Recipe अच्छी लग रही है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करके बताना कि मुझे मेरी इस Pitha वाली वीडियो आपको कैसी लगी। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि मैं और भी इंटरेस्टिंग वीडियो बना सकूं आप लोगों के लिए। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है kanaujiaKhushbu123। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए
और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, thank you for watching. Take, take care and bye bye.